जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको कार्तिक मास के द्वितीय अध्याय की कथा सुना रहा हूँ। किस दिन क्या नहीं खाना चाहिए, सालग्राम का किस विधि से पूजन करना चाहिए। आज विशेष रूप से इस कथा में बहुत ही अच्छे तरीके से भगवान सालग्राम जी की पूजा विधि बताई है और तुलसी का महत्व है। भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि हे देवी, गुणवती अपने पिता व पति को राक्षस के द्वारा मारे जाने का समाचार सुनकर बड़ा विलाप करने लगी। उन्होंने कहा, हे पिता, मुझको त्याग कर तुम कहाँ चले गए? मैं अकेली कन्या हूँ, तुम्हारे बिना अब मैं क्या करूँ? अब मेरे भोजन, वस्त्र आदि की व्यवस्था कौन करेगा? घर में स्नेह पूर्वक मेरा पालन करने वाला कोई नहीं है, मैं कुछ नहीं कर सकती। मुझ विधवा की रक्षा कौन करेगा? मैं कहाँ जाऊँ, कहाँ रहूँ? मेरा तो अब कहीं ठिकाना नहीं है। इस तरह रोती और बिलखती गुणवती पछाड़ खाकर पृथ्वी पर गिर पड़ी और मूर्छित हो गई। काफी देर तक पड़ी रही। फिर जब होश में आया तो पूर्ववत अत्यंत करुणा विलाप कर शोक सागर में डूब गई। जब कुछ संभली तो उसे ध्यान आया कि मेरे पिता तथा पति की मृत्यु के पश्चात उनकी क्रिया करनी चाहिए जिससे उनकी गति हो सके। अतः उसने अपने घर की सारी वस्तुएं बेच दी। उनके बेचने से जो पैसा मिले उनसे पिता और पति की श्राद्ध आदि क्रियाएं की। फिर उसी नगर में रहती हुई भगवान विष्णु की भक्ति में आठों पैर रहने लगी। उसने जन्म लेकर जन्म से लेकर मृत्यु पर्यंत नियम पूर्वक एकादशी के व्रत और कार्तिक महीने में उपवास तथा व्रत किए। यानी जब तक उसकी आयु रही तब तक वह पृथ्वी पर रही, तब तक उसने कार्तिक के प्रति साल में जो कार्तिक के महीना आता था पूरे नियम के साथ में कार्तिक के महीने का पालन करती थी। एकादशी का व्रत किया करती थी। हे प्रिय, ये एकादशी और कार्तिक व्रत तुमको बड़े ही प्यारे थे। भुक्ति मुक्ति पुत्र तथा संपत्ति को देने वाले परम पवित्र हैं। जो मनुष्य कार्तिक मास में जब तुला राशि पर सूर्य आता है तो सवेरे उठकर स्नान करते हैं, व्रत व उपासना करते हैं, वह मुझे बहुत ही प्यारे होते हैं, क्योंकि यदि वह बड़े पापी भी हों तो भी स्नान व व्रत करने के प्रभाव से मोक्ष के अधिकारी हो जाते हैं। जो लोग कार्तिक के महीने में स्नान, जागरण, सालग्राम का पूजन, तुलसी पूजन, तुलसी के वृक्ष की रक्षा करते हैं, वह साक्षात विष्णु भगवान के तुल्य हो जाते हैं। जो मनुष्य कार्तिक मास में मंदिर में झाड़ू लगाते हैं, स्वास्तिक चिन्ह बनाते हैं और विष्णु पूजा करते हैं, वे जीवन मरण से मुक्त हो जाते हैं।
यह सुनकर के गुणावती भी प्रतिवर्ष मन लगा करके कार्तिक का व्रत और भगवान विष्णु की पूजा किया करती थी। हे प्रिय, एक बार वह ज्वरग्रस्त थी और दुबली हो गई थी, फिर भी किसी न किसी प्रकार गंगा स्नान के लिए चली गई। गंगा तक पहुँची, किंतु शीत के मारे वह बुरी तरह से कांप रही थी। वह एकदम शिथिल होकर वह मेरे भगवान विष्णु के दूतों के द्वारा मेरे धाम आई। यानी उसका इतनी बुरी स्थिति हो गई थी, वह उसका शरीर शिथिल हो चुका था और उसने अपने त्याग दी। जब उसने देह त्याग दी तो उसके पुण्य कर्मों के द्वारा, मेरे दूतों के द्वारा वह स्वर्ग धाम यानी मेरे धाम में लाई गई। उसके पश्चात ब्रह्मा आदि देवताओं की प्रार्थना कर जब मैंने कृष्ण का अवतार लिया तो उस समय मेरे गढ़ भी मेरे साथ आई। वह सब इस पृथ्वी पर यादव बनी। तुम्हारे पिता जो कि पूर्व जन्म में देव शर्मा थे, इस समय सृजित हैं। पूर्व जन्म में चंद्र शर्मा जो तुम्हारा पति था, वह आकू है। और हे भामनी, तू ही वह गुणवती है। यह कार्तिक व्रत का ही प्रभाव है, जिससे कि तू मेरी अर्धांगिनी बनी। पूर्व जन्म में तुमने मेरे मंदिर के द्वार पर तुलसी का पौधा लगाया था, वह इस समय तेरे महलों के आँगन में कल्प वृक्ष के रूप में खड़ा है। तुमने जो उस जन्म में दीपदान किया था, उसके कारण तुम्हारी देह सुंदर हुई। तुम्हारे शरीर में शोभा है और घर में साक्षात लक्ष्मी निवास करती है। तुमने चूँकि पूर्व जन्म में अपने समस्त व्रतों का फल पति स्वरूप विष्णु के अर्पण कर दिया था, उसी के प्रभाव से तुम इस समय मेरी प्रिय भांगनी हुई। पूर्व जन्म में आजीवन तुमने जो नियम से कार्तिक मास का व्रत किया था, उसका यह उसका यह प्रभाव है कि मेरा और तुम्हारा कभी वियोग नहीं होगा। इस प्रकार जो कोई कार्तिक के महीने का पालन करता है, कार्तिक के नियमों का पालन करता है, उनकी सभी मनोकामनाएँ पूरी हो जाती हैं। कार्तिक के महीने में जो सालग्राम की पूजा करता है, सालग्राम पर तुलसी पत्र चढ़ाता है, उनके हज़ारों जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। कार्तिक के महीने में जो गौ माता की पूजा करता है, सुबह शाम गौ माता की पूजा करता है, गौ माता को पानी पिलाता है, गौ माता को अन्न खिलाता है, उसको घर में कभी भी धन की कमी नहीं रहती, सदा ही वह हर प्रकार के सुखों को भोगता है। कार्तिक के महीने में जो लोग भगवान शिव की पूजा करते हैं, उनके सभी मनोरथ पूरे हो जाते हैं। कार्तिक के महीने में जो लोग मंदिर में झाड़ू लगाते हैं, श्रम करते हैं, उनके कई जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। जो लोग कार्तिक के महीने में तुलसी के नीचे पितरों का श्राद्ध करते हैं, उनके सात पीढ़ी तक के पितरों का उद्धार हो जाता है। कार्तिक के मास में जो लोग आंवले के नीचे भोजन करते हैं, उनके सभी पाप नष्ट हो जाते हैं, पुत्र धन सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। कार्तिक मास में व्रत आदि करते हैं, वह मुझे बड़े प्रिय हैं। वह लोग जो कि दूसरे जप, तप, यज्ञ, दान आदि करते हैं, कार्तिक मास में किए गए व्रत के समान दूसरा कोई भी व्रत नहीं है। यानी कार्तिक मास के व्रतों का सोलहवा भाग भी कोई व्रत नहीं है, यानी कोई भी व्रत कार्तिक मास के सोलहवें भाग के बराबर भी नहीं है। कार्तिक मास में किए गए प्रत्येक पूजा का सहस्त्र गुना फल प्राप्त होता है। कार्तिक के मास में जो लोग पितरों के तर्पण करते हैं, उनके पितृ प्रसन्न होकर के पुत्र धन प्राप्ति का वरदान देते हैं। कार्तिक के महीने में जो आंवले का पूजन करता है, आंवले का स्पर्श करता है, आंवले का दर्शन करता है, उसके सभी मनोरथ सिद्ध हो जाते हैं। जो लोग कार्तिक के महीने में तुलसी का स्पर्श करते हैं, तुलसी का पूजन करते हैं, तुलसी की मंजरी शालग्राम भगवान पर चढ़ाते हैं, उनकी सारी मनोकामनाएँ पूरी हो जाती हैं। कार्तिक का महीना बड़ा ही पवित्र महीना होता है। इस दिन कुछ बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। जो लोग कार्तिक के महीने में इन नियमों को पालन करते हैं, जैसे प्रतिपदा को कार्तिक के महीने में प्रतिपदा वाले दिन पेटा नहीं खाना चाहिए। द्वितीया को छोटा बैंगन, तृतीया को पृथ्वी का फूल, चतुर्थी को मूली, पंचमी को बेलफल, षष्ठी को कलीदा, सप्तमी को आंवला, अष्टमी को नारियल, नवमी को लौकी, दसवीं को बेलफल, परमल, एकादशी को बेर, द्वादशी को मसूर, त्रयोदशी को तांबुल और चौदस को साग नहीं खाना चाहिए। इन बातों का विशेष रूप से ध्यान करना चाहिए। जो लोग इस प्रकार से नियम निभाते हैं, उनकी सारी मनोकामनाएँ पूरी हो जाती हैं। तो कार्तिक के महीने का बड़ा महत्व है। बोल राधा कृष्ण भगवान की जय।